अबे रोहन कहा जा रहा है तू इतनी सारी कitab लेके बेचने जा रहा है क्या अबे एक्जाम नज़े नस देख सदेग वैया ऐभाई पढ न आ हूं तेरे पास भाई नोट मेंकिम बटा दे इतनी सारी किताब लाई हूं इसमें से कुछ नोट मेंकिमि के बता दे यार में हर ब बाए तो इंग्लिज जुवार देखता है, इंग्लिज जुवार यूटूब पे सर्चमार, पै सारा पेपर सोल भें, चुट क्यो मैं नुआ है? इंग्लिज जुवार? यूटूब पे? अच्छा, यूटूब पे? भाई बता दे प्लीज कहा है? यह तो गया यह तो मुझे से आगे निकल जाएगा चल दोस्तों देखा आपने कि इन महाश्य को बहुत जल्दी है और यह देखने जा रहे हैं इंगलिज तो दोस्तो मैं आपको तो समीर आपके लिए लाया हूँ नोट मेकिंग तो चलिए देखते हैं क्या है नोट मेकिंग और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो जाद इससे जाद शेयर कीजिए और हो सके तो कमेंट भी कर दिए चलिए देखते हैं क्या है हाँ तो दोस्तो ये है note making दोस्तो exam में note making question number 3 होता है जो कि reading section A में होता है तो यहाँ पर मैं आप के लिए बहुत effective और बहुत बढ़िया note making लाया हूँ जिसमें marks नहीं कटेंगे और आपको पूरे marks मिलेंगे बस आप इस format को ध्यान रखिये और बस इस वीडियो को आखिर तक देखिए, फिर देखना आपको note making बहुत आसान लगीगी, तो चलिए शुरू करते हैं, दोस्तो note making में जो तीसरा question होता है, उसका पहला, एक question में वो title, heading, subheading, abbreviations, plus में, वो सब-सब heading भी मांगता है, अगर आपके पास समय है तो, उसके A, मैंने लिखा है, यह part है, तो यह answer number मैंने 3 लिखा है, और आपको भी इसी अंदाज में यहाँ पे लिखना है, तो यह topic का नाम है, note making, ठीक है, उसके बाद आपको यहाँ पर एक जो यह temple of सोमनातपुर है, यह दोस्तो एक title होता है, उस जो question में आता है, और इस सिर्फ एक बार repeat होती है, वही हमारा title माना जाता है, कई बार ऐसा नहीं होता है, लेकिन वो जिस पर लिखा जाता है paragraph, तो हम उसको title बानते हैं, तो यह देखिए, capital letter में लिखना है, और दूसरी बात यहाँ पर black pen का प्रियोग कीजिए, ताकि जो examiner है, काफी impressed होगा आप से, उसके ब यहाँ पर notes लिखा है, उसके बाद देखो, फिर दो लाइन का gap दे आया है हमने, और आपको भी इसी अंदाज में करना है, फिर देखिए, यहाँ पर जो एक number आपको दिखाए दे रहा है, यह एक man heading मांग रहा है, man heading का मतलब दोस्तों, उसके अंदर जो main points हैं, हमें उसमें randomly select करने पड़ेंगे, और वही लिखना है, तो मैंने यहाँ पर prominent temples of Somnathpur ले लिया है, जैसे मान लीजिए, यह man heading है, और man heading आपकी minimum दो word, कभी-कभी एक word से भी हो सकती है, और यह as a sentence भी हो सकती है, तो यहाँ पर मैंने चार wordों में अपनी man heading ले लिया है, वो भी black pen से, आप आपको भी इसी तरही से करना है, देन दोस्तों, यहाँ पर एक line जरूर gap देना है, ताकि जादा messy type करना हो, और आराम से teacher के समझ में आ जाए, देन मैंने यहाँ पर जो है, 1.1, यह जो 1.1 है, यह एक sub heading है, sub heading मतलब उसके nearest जो lines है, आपको वो choose करनी है हो, उसके बारे में ल देखना है, जैसे मैंने build around 1280, यहाँ पर यहाँ पर यह sub heading है, और sub heading लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो साफ साफ question में पूछता है, देन मैंने आपको यहाँ पर 1.3 है, दोस्तों, यह numbers का जो system है, वो पहली main heading का, पहली main heading का, पहला sub heading मैंने लिया है, और इसे bracket में बं लाएं आपे, build by, यह भी एक sub heading है, तो यह sub heading और heading वो ही होती है, जो हमें paragraph में चाटना होता है, उसके बाद 1.3, यह भी एक sub heading है, build by most appropriate, और यह जो आपको यहाँ पर यह dot दिख रहा है, यह abbreviation है, दोस्तों, abbreviation ज़रूरी यूज़ करना है, अगर आप abbreviation यूज़ नहीं करत हैं, तो teacher आपके marks काट लेगा, तो एक number का abbreviation होता है, तो कृपिया इसे जरूर करें, तो यहाँ पर मैंने abbreviation करने का बहुत आसान तरीका होता है, अगर कोई भी 5 word का है, तो उसे starting के 3 word लिग दीजिए, यह 7 word हो का है तो उसे, आसानी से आप 5 word लिग दीजिए, 3 word लिग दी है, यह एक sub heading है, जो की 1.3, यह हमें sub heading भी वहीं से थोड़ी लेनी है, ताकि जो point है, वो हमारे clear हो जाएं, और यहाँ पर एक sub heading, एक man heading में जरूर लेनी है, कम से कम एक sub heading जरूर लेनी होगी, और अगर time हो तो दो भी ले सकते हैं, और वैसे इतना बड़ा issue नहीं है, सब sub heading heading का, लेकिन आप फिर भी इसे इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आप पर time हो तो, और उसके बाद next जो है, वो, यहाँ पर यह दूसरी देखिए, main heading में ने यहाँ पर दूसरी main heading ले रखी है, temple the beauty and vitality, तो दोस्तों, जो दूसरी main heading है, आप दूसरे paragraph से उठा सकते हैं, अगर paragraph ज आपे कर सकते हैं, तो इसी के अंदर में ने देखो 2.1 ले रखा है, और यहाँ ध्यान देना है, यहाँ पर देखो, black pen का प्रियूग किये जा रहा है, कुछ different करा जा रहा है, इससे काफी attractive लग रहा है, exams में जो यह paper है, तो 2.1 इसलिए लिखा है, क्योंकि यह दूसरी main heading है और इसकी पहली sub heading है, तो दोस्तों देखो, यहाँ पर एक sentence भी नहीं है, और main main word लिखे हैं यहाँ पर मैंने, तो बहुत से लोग कहते हैं, कि इसमें sentence लिखने चाहिए, और इससे 2 word लिखने चाहिए, ऐसा करना चाहिए, लेकिन दोस्तों मेरा माना यह है, कि अगर आपका content अच्छा है, तो उसमें कोई sentence लिखने की requirement नहीं है, और बाकि अगर आपको लग रहा है, कि यह doubt है, यह word हो सकता है, तो आप उससे sentence में भी लिख सकते हैं, इतना कोईसमें कोई foundations नहीं है, लेकिन जादे बड़े sentence लिखना अनिवारे नहीं है, तो यहाँ पर मैंने wording लिखी है, और देखें, आपे 2.2, फिर मैंने लिखी है, यह भी sub heading है, और then last में आके 2.3, यह भी एक main heading है, हाला कि मैंने इसमें sub heading का प्रियूग नहीं किया है, इतने जरूरी नहीं है, अगर आप पर time है, तो आप इसे ले सकते हैं, उसके बाद देखें, यहाँ पर मैंने PTO हाँ, हाँ दोस्तों, यह है इसकी तीसरी main heading, जो कि characteristic of hoya sala and sculpture, यह कुछ इस तरह के word है, जो कि बड़े बड़े word चुनना है, जो कि काफी difficult होते हैं, वो बड़े होते हैं, तो इसमें 3.1, 3.2, और यहाँ पर देखिए, दुबारा से मैंने आपे sub sub heading की use करा है, और आपके पास अगर समय हो, तो आप इसे sub heading को भी लिख सकते हैं हर किसी भी लिखनी को आविशकता नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसे ले सकते हैं, उसके बाद मैंने 3.3 का परियोग करा है, देखिए, यहाँ पे भी एक sub heading का परियोग किया गया है, तो यहाँ पे आप 3-3 sub heading का परियोग कर सकते हैं, जिसके अंदर अगर एक-एक sub heading भी ल तो देखिए यहां पर जादे बड़े sentence भी नहीं है और कुछ वर्डिंग भी नहीं है इतनी जादा छोटी तो यहां पर बिल्कुल perfect एकदम बहुत अच्छा format यहां पर देखनों को मिला है आपको यहां पर कम से कम आपको चार main heading बनानी ही पड़ेंगी दो मैंने पीछे page पे key to abbreviation इसे कहीं side में डालना है बच्चे क्या करते हैं साइड में डाल देते हैं इसे इतना इसा नहीं करना है इसको ध्यान से देखना है और यहां पर key to abbreviation जरू लिखना है फिर underline कर सकते हैं इसे उसके बाद देखिए serial number जरू लिखना है मैंने 12345 exam में कह रखा होता है minimum 4 ले लिए तो कितना बड़ा इशू नहीं है उसके बाद abbreviation words इसलिए हैं क्योंकि abbreviation words है तो मैंने क्या के लिए आप प्रॉल जैसे कि आपको डॉट दिख रहा है और यहां पर आप देख रहे हैं आप छोटे word है और यहां पर इसकी पूरी full form लिखी हुई है यह आपको जरूर क करना है खासतोर से इस notes में तो यह abbreviation होता है एक number का लास्ट में इसको बंद जरूर कर देना है और यह बहुत जरूरी है अगर आप इसे circle नहीं करेंगे बंद नहीं करेंगे box में बंद नहीं करेंगे तो आपके marks definitely कटेंगे दोस्तों यह था तरीका ए अब हम चलते हैं इसक एक box में है यह एक new format है जो कि एक box में देखने को मिला है आपको तो देखिए यहाँ पर यह हम हाँ तो देखिए दोस्तों यह मैंने 3.2 ले रखी है और 3.3 का B कोशन है यह और यहाँ देखिए मैंने summary लिख रखाए चाहते हो इसे आप middle में लिख सकते हैं लेकिन black pants है और यहाँ पर आप यह नई चीज देखने को मिलेगी कि यहाँ पर भी जो title है वो भी यहाँ पर दे रखा है हाला कि title बिल्कुल दोस्तों उस heading के title से बिल्कुल different होना चाहिए क्योंकि हर passage में paragraph में दो कि आप को चीज यसे लगती है जो में हो तो यहाँ पर मैंने कुछ अलग title ले रखा है वहाँ पे कुछ अलग यहाँ चाहिए ले रखा ईसे आपको भी आप सीधे सीधे लाइने ही उतारिए और पहला और लाश्ट का पहले गराफ दोस्तों जरूर लेजिए गा ताकि टीचर्स को समझ में आ जाए कि हमने इसको पूरा कवरप करा है तो यह आठ दस लाइने असी वर्ड जो भी आपसे लिखे जाएं आप यह लिख सकते हैं औ और यह है आपकी पूरी 3 marks के दोस्तों इसमें marks कटने के बहुत कम चांस हैं और आपको पूरे marks मिलेंगे क्यूंकि यह format बहुत अच्छा suitable है तो यहाँ पे आपको वस्ती वर्ड पूरे पूरे करने होते हैं मतलब कि आप आर्ट या साले-8 लाइन है या 9 लाइन जैसे आप जाम से बहुत अच्छे मांग्स आपको मिलेंगे तो ये था हमारा नोट मिंगिंग का फॉर्मेट